कोई कह रहा था कि पवन सिंह और ज्योति सिंह एक होने वाले हैं, तो कोई दावा कर रहा था कि अब इन दोनों का तलाक मामला खत्म होने वाला है, क्योंकि पवन सिंह अपने तलाक मामले से अब परेशान हो चुके हैं। पवन सिंह चाहते हैं कि उनका जो भी तलाक मामला चला है, ऐसे में अचानक से सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल होना शुरू होता है और खबर ये होता है कि पवन सिंह और ज्योति सिंह का तलाक नहीं होगा, अब इन दोनों का सेटलमेंट होगा और ज्योति सिंह जो भी प्रस्ताव रखेंगी पवन सिंह उस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेंगे। वीना मानवी बकायदा अपनी महिला साथियों के साथ मुंबई जाती हैं, वहां जाकर वो अपने ऑफिशियल Facebook पेज से लाइव आती हैं, वो दिखाती हैं कि वो मुंबई स्टेशन पहुंच चुकी हैं। उसके बाद वो पवन सिंह से मिलने जाती हैं, पवन सिंह के घर पर जाती हैं। अब जब हमने बातचीत शुरू की तो हम भोर के तीन चार बजे तक इस मुद्दे पर बातचीत करते रहे और पवन सिंह और उनकी पत्नी ज्योति सिंह को लेकर पिछले दिनों से लगातार सोशल मीडिया पर तमाम तरीके की बातें चल रही थी। कोई कह रहा था कि पवन सिंह और ज्योति सिंह एक होने वाले हैं, तो कोई दावा कर रहा था कि अब इन दोनों का तलाक मामला खत्म होने वाला है, पवन सिंह और ज्योति सिंह का सेटलमेंट होने वाला है, ये दोनों बैठकर आपस में बातचीत करने वाले हैं, क्योंकि पवन सिंह अपने तलाक मामले से अब परेशान हो चुके हैं। पवन सिंह चाहते हैं कि उनका जो भी तलाक मामला चल रहा है वो कोर्ट से बाहर हो जाए, क्योंकि पवन सिंह काम छोड़कर बार-बार कोर्ट नहीं जा सकते हैं। पवन सिंह को इस तलाक मामले की वजह से परेशानी हो रही है, वो कोर्ट के पचड़े से परेशान होकर चाहते हैं कि इस पूरे मामले पर ज्योति सिंह, पवन सिंह और उनके दोनों के घर परिवार के लोग बैठकर बातचीत करें और इस मामले का कोई निष्कर्ष निकाला जाए, क्योंकि पवन सिंह अब नहीं चाहते हैं कि वो अपना काम छोड़ छोड़कर, अपनी शूटिंग छोड़ छोड़कर बार-बार कोर्ट जाए। और कहीं ना कहीं ज्योति सिंह का भी ये पक्ष रहा है कि मुझे पढ़ाई करनी होती है, लेकिन तारीख की वजह से मेरा पढ़ाई डिस्टर्ब होता है। ऐसे में अचानक से सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल होना शुरू होता है और खबर ये होता है कि पवन सिंह और ज्योति सिंह का तलाक नहीं होगा, अब इन दोनों का सेटलमेंट होगा और ज्योति सिंह जो भी प्रस्ताव रखेंगी पवन सिंह उस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेंगे। आपको बता दें कि महिला विकास मंच की राष्ट्रीय संरक्षक वीना मानवी ने यह दावा किया था कि वो अपने महिला साथियों के साथ पवन सिंह के आवास पर जाएंगी। फिलहाल पवन सिंह मुंबई में हैं और पवन सिंह अपनी upcoming film power star film की शूटिंग कर रहे हैं। वीना मानवी बकायदा अपनी महिला साथियों के साथ मुंबई जाती हैं, वहां जाकर वो अपने ऑफिशियल Facebook पेज से लाइव आती हैं, वो दिखाती हैं कि वो मुंबई स्टेशन पहुंच चुकी हैं। उसके बाद वो पवन सिंह से मिलने जाती हैं, पवन सिंह के घर पर जाती हैं।
और मीना वान मानवी पवन सिंह से मिलने के बाद कई मीडिया कर्मी को इंटरव्यू देती हैं और इंटरव्यू के दौरान बताती हैं कि हमने पवन सिंह से इस पूरे मुद्दे पर बातचीत किया। वीना मानवी बताती हैं कि पवन सिंह ने बाकायदा हमारे साथ रात में डिनर किया। उसके बाद जब हमने बातचीत शुरू की तो हम भोर के तीन चार बजे तक इस मुद्दे पर बातचीत करते रहे और निष्कर्ष यही निकल कर आया कि पवन सिंह अपनी पत्नी को साथ रखने को तैयार नहीं है। सोशल मीडिया पर हाइप बनाया जा रहा था, माहौल बनाया जा रहा था कि पवन सिंह और ज्योति सिंह का तलाक नहीं होगा। इन दोनों के रिश्ते को लेकर एक बड़ी खुशखबरी सामने आने वाली है और वो खुशखबरी ये है कि पवन सिंह अपनी पत्नी ज्योति सिंह को साथ रखने को तैयार हैं। कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा था कि ज्योति सिंह भी जो तीन करोड़ रुपए और नोएडा में एक फ्लैट की मांग कर रही थी, ज्योति भी उस मांग को भूल चुकी हैं और ज्योति चाहती हैं कि पवन सिंह कैसे भी मुझे अपने साथ रखने को तैयार हो जाए, क्योंकि ज्योति सिंह अपना रिश्ता बचाना चाहती हैं। लेकिन वीना मानवी जब पवन सिंह से मिलकर आती हैं तो वो मीडिया में आकर एक बड़ा खुलासा करती हैं और खुलासा करते हुए वो बताती हैं, कहीं ना कहीं वो ये हिंट देती हैं कि पवन सिंह अब किसी भी कीमत पर अपनी पत्नी को अपने साथ नहीं रखेंगे। और कारण बताते हुए वीना मानवी कहती हैं कि हम बहुत कुछ मीडिया में नहीं बोलना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पवन सिंह को इस बात से तकलीफ है, इस बात से दिक्कत है कि ज्योति सिंह बात बात पर कॉल रिकॉर्डिंग वायरल करने की धमकी क्यों देती हैं। यानी पवन सिंह ज्योति सिंह के बहुत सारे आदतों से परेशान हैं। पवन सिंह ने साफ कह दिया है कि अब हम इस रिश्ते में नहीं रह सकते हैं। इस प्रकार से आपको एक बात बता दें कि वीना मानवी मीडिया में आकर ये दावा करके जाती है कि हम सेटलमेंट करने जा रहे हैं। पवन सिंह और ज्योति सिंह, पवन सिंह के मैनेजर, उनके साथी, उनके दोस्त दीपक सिंह को बैठाएंगे और हम सारे लोग बैठकर बातचीत करेंगे और इस पूरे मामले का बीच का रास्ता निकालेंगे। लेकिन आपको बता दें कि ये प्रयास असफल हो जाता है क्योंकि पवन सिंह कहीं ना कहीं मन बना चुके हैं कि अब वो अपनी पत्नी के साथ इस रिश्ते में दोबारा नहीं आ सकते हैं और कुल मिला जुला कर निष्कर्ष यही निकलता है कि अब पवन सिंह अपनी पत्नी को अपने साथ।